गंगा ग्यान होमियोपथी क्लिनिक पीची के सामने हनवान चौरह के पास एबी रोड गुनाम मध्यपदीश गोल्ड बाड़नेस डॉक्टर अजीत जैन होमियोपथी गुना करशी उपज मंधी में किसानों को फसल बेचने में हो रही है परिशानी परिशानी बताने आये करश्कों ने मंधी कारले पहुँचकर की नारेबाजी आज डांक नहीं होने की करण भी किसान हुए परिशान मंधी अद्धक्ष ने सभी आरोप कोन न कारा बलंगपुरा में कल रात बर्ट फैक्टरी में अमोलिया गैस का हुआ रिसाव लगबग 10 किलो गैस के रिसाव की वज़े से लोगों में मची अफ़रा तफरी SDM, CSP और TI सहित वर्ष रदिकारी पहुँचे मौके पर आगामी दिनों में गुना में होगी अनुसुचित जाती वर्ग की प्रदेश कारसमिती की महत्वपून बैठक तैयारियों के सलसले में अनुसुचित जाती के प्रदेशादक्ष सूरच कैरों ने आज गुना में तैयारियों के संदर में ली बैठक ग्राम सकत्पुर की महिलाओं ने आज बोरिंग के लिए अधिकारियों दोरा पैसे मांगने के लगाए आरोग महिलाए पहुची शिकायत के साथ गुना करेक्टर के पास गुना विधायक को भी सुनाई अपनी व्यथा गुना विधायक ने ग्रामीनों की समस्या को किया निराकरण बाइपास के पास ट्रक एक्सिडेंट की वज़े से बनी जाम की इस्तिति एक्सिडेंट में घायल ड्राइवर को पहुचाए गया जिला अस्पताल आम आपनी पार्टी अपने प्रदेश संयूजक की ग्रफतादी के खलाफ करेगी उग्र प्रदेशन दिया सुमवर्तक का अल्टिमेटम आदिनाथ जिनाले में तीन दिवसी वेदी प्रतिष्टा समारो के अंतरगत आज हुआ याग मंडल विधान कल होगा वेदी प्रतिष्टा करेग्रम के अंतरगत समापन समारो पश्यूपालन विवाग दौरा संपन हुई तीन दिवसी गोपाल प्रतियोगिता जिला सरी गोपाल प्रतियोगिता में चाचोड़ा की गायर ने 17.100 ग्राम दूद दे कर पाया पहला स्थान कुमराज की भैस को मिला 13.600 ग्राम दूद के साथ पहला पूरुसकार ग्राम अमोदा और ग्राम सकत्पूर में गुनाव धायक पदालाल शक और भाजबा जिलाद्यक्ष रादिशाम पारिक के मुख्य आतित में हुआ कई निर्मान कारियों का भूमी पूजन रागोगण में राश्टी सेवा योजना के तत्वाबधान में आयोजित कौमी एकता शिवर का आज हुआ समापन विश्व एट्स निवस पर और हईचाईवी को लेकर किया चात्रों को जग रो ग्राम तली खेड़ा में पुलिस अधिकारी पहुँचे छात्रों को कानूनी जानकारी देने ग्राम सिंग्वाजा पहुचकर गौरक्षक समीती ने गरीब बच्चों को बाटे वस्ट गंगा ग्यान होमियोपथी क्लिनिक पेची के सामने हन्वान चौराह के पास एबी रोड गुनाम मध्यपदीश गोल्ड बड्निस डॉक्टर अजीत जैन होमियोपथी